नमस्कार दोस्तों, आज है इकतीस तारीख मई महीने का आखिरी दिन और हम Mind Banker आपका स्वागत करते हैं आज के current affairs में। ये current affairs शो में हम जो भी न्यूज़पेपर से रिलेटेड क्वेश्चंस हैं और उसका पूरा डिटेल्स है वो आपके साथ शेयर करेंगे, हम लोग डिस्कस करेंगे। तो इस शो को पूरा लास्ट तक देखें और मैं हमारा दावा है कि आपको, आपका एक भी क्वेश्चन इससे बाहर से नहीं आएगा, तो इसे पूरा देखें और जितना भी हो सके शेयर करें अपने दोस्तों के साथ। और आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमें सब्सक्राइब करें, कमेंट करें और लाइक और शेयर भी करें। <clears throat> अच्छा, तो चलिए शुरू करते हैं आज का सेशन। पहला टॉपिक देखते हैं। भारत ने कोविड ओरिजिन का जो खोज है उसको सपोर्ट किया है। ये पहला न्यूज़ है। अभी हाल ही में बहुत चर्चा में रहा है, अमेरिका ने बोला है कि जो कोविड ओरिजिन का जो सोर्स है उसका पता लगाया जाए, क्योंकि चाइना बोलती है कि नहीं ये ये मैनमेड नहीं है। चाइना ने कहा ये मैनमेड नहीं है, ये किसी जानवर के द्वारा फैला हुआ है, इससे इतनी बड़ी त्रासदी हो रही है अभी बाहर दुनिया में, उस पर हुआ है। और डब्ल्यू एच ओ ने भी बोला है, डब्ल्यू एच ओ की रिपोर्ट आई थी 2021 मार्च में आई थी रिपोर्ट, उसमें ये उसमें भी यही बताया गया है कि ये जो वायरस है इसका ओरिजिन किसी लेबोरेटरी में या कहीं पे मैनमेड या फिर किसी मनुष्य द्वारा नहीं बनाया गया है, ये जानवर द्वारा फैला है। बट अमेरिका ने बोला है उसके उससे संतुष्ट नहीं है। उन्होंने ये कहा है, अमेरिका और कुछ अन्य देश भी हैं, इसमें यूके भी है, उन्होंने ये कहा है कि नहीं हम इसके इस रिपोर्ट से संतुष्ट नहीं है, तो इसकी अब डिटेल जांच कराई जाए, डेटा लिया जाए, अध्ययन किया जाए, ताकि उसमें अब मदद मिलेगी कि आगे क्या किया जाए। तो इसको इस जो ये अभी ये जो जांच होने वाली है इसको इंडिया ने भी सपोर्ट किया है, यही ये न्यूज़ है। चलिए आगे देखते हैं। अभी जो सार्स कोविड का जो कन्वर्सन 2020 में किया गया था, ठीक है, वहाँ पे बताया गया था लॉरेंस लिवरमोर नेशनल लेबोरेटरी के द्वारा इसका रिपोर्ट दिया गया था और उसमें ये बताया गया था कि ये जो कोविड का वायरस है ये किसी चाइना के लेबोरेटरी से ओरिजिनेटेड हो सकता है, ठीक है, ये सब चीज़ें बताई गई थी। बट डब्ल्यू एच ओ ने इसका खंडन किया था। चाइना भी यही बोलता है कि नहीं ऐसा कुछ भी नहीं है, हमारी ये एक मैनमेड नहीं है, हमारी हमारी इसमें कोई गलती नहीं है, ये चमगादड़ या बैट के द्वारा हुआ है। तो इसी का पता लगाने के लिए रिपोर्ट मांगी गई है। ये देखिए चाइना यहाँ से शुरू हुआ था ये कोविड और ये इसके बाद पूरे दुनिया में फैल गया और अभी आप देखिए कितनी बड़ी महामारी है, करोड़ों लोग इससे इफेक्ट हुए हैं, कित सारे देश इफेक्टेड हैं, कितनी जीडीपी, लोगों का काम वाम सब रुक गया है। तो होप हम लोग उम्मीद करते हैं बहुत जल्दी ये महामारी ख़त्म हो जाए। वैक्सीनेशन चल रही है पूरी दुनिया में, तो जो भी ये जितनी जल्दी हो सके ख़त्म हो जाए, फिर नॉर्मल हो जाए लाइफ, हम ये होप करते हैं और उम्मीद रखते हैं।
चलिए आगे बढ़ते हैं। ये देखिए, ये जितने भी सर्कल हैं रेड कलर से, ये सारे चाइना के से ओरिजिनेटेड वायरस है, जो चाइना से ओरिजिन इनका, इन वायरसेस का हुआ है और ये कितने खतरनाक है। बहुत पहले से ऐसे तेरह सैंतालीस में से तेरह सौ इक्यावन के बीच में ब्लैक डेथ के नाम से एक प्लेग फैला था, उसमें 200 मिलियन लोगों की जान गई थी। ये भी China small pox, Spanish flu, plague of ये जितने भी है, थर्ड प्लेग, 12 million enter plague, century great plague, Asian flu, Russian flu, Hong Kong flu, swine flu, it is great plague, ये सारे जितने भी हैं ये सारे चाइना से ओरिजिनेटेड हैं और वहीं से इनका ओरिजिन माना जाता है। ये देखिए सार्स दो हज़ार तीन में आया था, जो अभी मॉडर्न समय का है। स्वाइन फ्लू दो हज़ार नौ, दो हज़ार दस में आया था, इसमें भी बहुत लोगों की डेथ हुई थी। और अभी कोविड तो आप जानते ही हैं चल रहा है और अभी इसमें आने कितने और लोगों की जान जाएगी। नेक्स्ट पढ़ते हैं कि केंद्र सरकार ने आवेदन आमंत्रित करना अब शुरू किया है सिटीजन अमेंडमेंट बिल के थ्रू कि जो तीन देश हैं अफगानिस्तान, बांग्लादेश, इनसे बांग्लादेश और पाकिस्तान, इन इन तीन देशों के प्रवासी जो हिंदू हैं या फिर जो सिख हैं, बौद्ध धर्म है, पारसी, ईसाई हैं, उनका आवेदन आमंत्रित किया है कि आप आइए, आप भारत की नागरिकता आप ले सकते हैं, आप आवेदन कीजिए। इसमें से इन तीनों देशों के से बहुत सारे लोग प्रवासी हैं जो तेरह जिलों में रहते हैं, राजस्थान, हरियाणा, पंजाब, इन्हीं लोगों को बोला गया है। ये अभी बहुत क्रिटिसाइज किया गया था इस अमेंडमेंट एक्ट को, क्योंकि इसमें मुस्लिम लोगों को अब बाहर रखा गया है, मुस्लिम लोगों के को इसमें ऐड नहीं किया गया है। इसमें किन किन संप्रदाय के लोगों को रखा गया है, हिंदू, बौद्ध, सिख, जैन, पारसी और ईसाई। और किन किन देशों से संबंधित होने चाहिए, अफगानिस्तान, बांग्लादेश और पाकिस्तान। ये आपको ध्यान रखना है, इसमें मुस्लिम इंक्लूड नहीं है। और ये पहला ऐसा लॉ था, सिटीजनशिप लॉ है भारत का, जो रिलीजन पे आधारित है। ठीक है, ये इससे पहले कौन सा एक्ट था हमारे यहाँ, सिटीजन एक्ट 1955, इसको संशोधित करके ये सिटीजन अमेंडमेंट एक्ट 2019 लाया गया। कब लाया गया? दिसंबर ग्यारह दो हज़ार उन्नीस को। तो ये आपको, ये आपको ध्यान रखना इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। इसमें जो रेजिडेंस रिक्वायरमेंट है कि अगर आपको हमारे देश की नागरिकता प्राप्त करनी है तो 12 साल से तकरीबन आप रिफ्यूजी हैं तो यहाँ रहना पहले 12 साल था, अब ये घटाकर 6 साल कर दिया गया है। ये भी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये भी आपको याद रखना है। ये क्यों क्यों इसके बारे में क्रिटिसाइज हुआ था? क्योंकि ये रिलीजन आधारित था। डब्ल्यू एच ओ ने भी बोला था, यूनाइटेड नेशन हाई कमिश्नर ने भी बोला था ह्यूमन राइट्स के कि ये फंडामेंटली डिस्क्रिमिनेटरी है, फंडामेंटली नहीं सही है, तो इसको आप चेंज करिए। चलिए आगे बढ़ते हैं, युवा योजना के बारे में जानते हैं, प्रधानमंत्री युवा योजना के बारे में। ये कौन सी योजना, अभी नई योजना लॉन्च की गई है मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के द्वारा। ये इंपॉर्टेंट है, ये आपको याद रखना है। कोई भी जब योजना लागू होती है तो वो किस मिनिस्ट्री के द्वारा लागू होती है, ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है, ये याद रखा था। तो मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के द्वारा ये लॉन्च किया गया है।
ठीक है, ऑथर मेंटरशिप प्रोग्राम है। इसके अंतर्गत क्या है, जो 30 साल से कम उम्र के जो युवा लेखक हैं उनको मेंटरशिप दिया जाएगा, उनको चुना जाएगा और उनको आ, बड़े लेखकों के बीच में रख के उनको मेंटरशिप किया जाएगा, उनको दिखाया जाएगा कैसे लिखना है और उनको अच्छे लेखन में प्रोत्साहित किया जाएगा ताकि भारत को और अच्छे लेखक मिल सके। ठीक है, ये इस प्रोग्राम का काम है। इसका युवा जो है वो stand for young upcoming and versatile authors, important है, ये याद रखिए। युवा का जो फुल फॉर्म है young upcoming and versatile authors. इसमें वही बात है कि आप 30 साल से कम के रखा जाएगा, उनको नर्चर किया जाएगा और उनके बुक को पब्लिश करने में जो है भारत सरकार मदद करेगी। ये बुक जो है इसमें एक चीज़ इंपॉर्टेंट है, ये याद रखना है कि बुक जो है 75 ऑथर्स को सिलेक्ट किया जाएगा। ऑल इंडिया कॉन्टेस्ट में विनर 2021 15 अगस्त 2019 को अनाउंस किया जा, जाएगा। और जो इनके बुक होंगे, जो इनको ये बुक लिखेंगे वो 2022 में प्रकाशित किया जाएगा नेशनल यूथ डे के अवसर पर। और ये बुक किसके, नेशनल बुक ट्रस्ट के अंतर्गत ये स्कीम चलेगी। चलिए आगे बढ़ते हैं। सेकेंड ब्रिक्स शेरपाज मीटिंग कन्वेंशन, जो ब्रिक्स शेरपा का मीटिंग है, दूसरा मीटिंग वो अभी होने वाला है। उसका बताया गया ये शेरपा नॉर्मल शेरपा नहीं समझिए जो नेपाल में हिमालय पर चढ़ने में लोग मदद करते हैं या फिर वो वो नहीं है। ये जो ब्रिक राष्ट्र हैं, ब्रिक के जो सदस्य देश हैं, उनके रिप्रेजेंटेटिव होते हैं, उनको शेरपास बुलाता है, ब्रिक्स शेरपास बोला जाता है, जो कि आने वाली आगामी मीटिंग्स की सारी तैयारियों का जायजा लेते हैं और तैयारी में मदद करते हैं कि मीटिंग में कौन सा सब्जेक्ट पे बात होगा, कौन कौन सा ये सब चीज़ें होंगी, ये सब चीज़ों पे ये शेरपा उसकी तैयारी करते हैं। तो जो शेरपा मीटिंग है 25 से 28 मई को किया गया था under chairmanship of India. India का चेयरमैनशिप, भारत ने इसका चेयरमैनशिप किया है, इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछ सकते हैं। चलिए इतनी सारी बातें। तो शेरपा आपको समझना है कि ये शेरपा नॉर्मल शेरपा नहीं है, ये ब्रिक्स के रिप्रेजेंटेटिव होते हैं, ब्रिक स्टेट्स के, ब्रिक राज्य के, जो कि समिट, जो कि जी सेवन या जी ट्वेंटी जो समिट होते हैं उनकी तैयारी और उनके जो भी उन पे मैंने डिस्कशंस होने वाले हैं उन पे ये काम करते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। गवर्नमेंट ने सेंट्रल एलोकेशन ऑफ रेमडेसिविर जो मेडिसिन है उस पर सेंट्रल एलोकेशन हटा दिया है। अब सेंटर ने ये बोला है कि अब सेंटर के अंतर्गत ये नहीं आएगा, राज्य को जितनी भी नीड है, जितनी भी ज़रूरत है उसके अनुसार उत्पादन करे वो और उसका उपयोग करें, क्योंकि बहुत जितना भी नीड था रेमडेसिविर का उससे ज़्यादा उत्पादन होने लगा था और इसकी कालाबाजारी और ये सब चीज़ें बढ़ गई थी, इसलिए सरकार ने इसको, इस पर अब सरकार ने अपने अंडर से इसको हटा के केंद्र सर, राज्य सरकारों के अंतर्गत दे दिया है। आप देखिए तैंतीस हज़ार वायल्स पर डे पहले उत्पादन होता था, बट अप्रैल 2021 में बढ़ के साढ़े तीन लाख वायल पर डे हो गया है।
हो गया था। तो ये बताया गया है कि अब जो जितनी मांग है उससे ज़्यादा उत्पादन हो, हो रहा है तो अब राज्य सरकार को अपने हिसाब से देखना है कि जितनी नीड है उतना ही उत्पादन करे उतने ही उत्पादन में ये आ, इसको मंगाया मंगाया जाए। तो देखिए ये एक्चुअली जो मेडिसिन है ये कोविड कोविड के लिए नहीं था ये हेपेटाइटिस सी के इलाज के लिए इसका उपयोग किया जाता था बट ये कोविड नाइन्टीन में भी मददगार साबित हुआ इसलिए इसका बहुत मांग बढ़ गया था। अगला जो इम्पोर्टेंट न्यूज़ है वो है Steadfast Defender twenty war war games जो कि नाटो द्वारा अभी आयोजित किया गया है। कहाँ पे? तो यूरोपियन जो सी है उधर किया गया अटलांटिक सी रीजन में। अटलांटिक सी रीजन में और ब्लैक सी रीजन में ये युद्ध अभ्यास युद्ध अभ्यास स्थापित किया गया है Steadfast Defender 21 war games जिसमें नाटो के जितने भी देश हैं उसके जितने भी हैं उन्होंने वो एक भाग ले रहे हैं। ये क्या है कि क्यों किया गया है? क्योंकि रसिया अपने ट्रूप्स को यूक्रेन बॉर्डर के आसपास भेज रहे हैं, इसके लिए ये उनके उसी के में ये युद्ध अभ्यास जारी किया गया है। नाटो के बारे में जानते हैं, एक non North Atlantic Treaty Organization जो अटलांटिक है, यूरोप, यूएसए, ये क्यों किया गया था? इसका जो मेन रीज़न था वो यूएसएसआर उस समय बहुत बड़ी एक बहुत बड़ी थी, तो अमेरिका क्या था, यूएसए अकेले उसका सामना नहीं कर सकता था, इसीलिए यूएस यूएसए ने क्या किया कि यूरोपियन कंट्रीज़ को भी मिलाया, जो अटलांटिक सागर है उसके दोनों तरफ, जो अटलांटिक सागर है इस तरफ अमेरिका, इस तरफ यूरोप, इस दोनों तरफ के लोगों का एक संधि किया गया और इन्होंने एक मिलिट्री अलायंस बनाया जो कि रसिया को, यूएसएसआर को उस समय टक्कर दे सकती थी। इसका एस्टेब्लिशमेंट का उन्नीस सौ उनचास में किया गया। वॉशिंगटन ट्रीटी के नाम से जाना जाता है ये जो ट्रीटी हुआ। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? ब्रुसेल्स, बेल्जियम में। ठीक है, तो ये इसीलिए सिग्निफिकेंट है। और नॉर्थ अटलांटिक के अटलांटिक सागर के दोनों तरफ के जो राष्ट्र है, एक तरफ अमेरिका, दूसरी तरफ यूरोप, ये सब इसके सदस्य देश हैं। ये आप देख सकते हैं मेंबर, ये देखिए, ये देखिए ये सारे सदस्य अमेरिका का इधर का, और ये यूरोप, ये कंट्री इसके हैं। ब्रुसेल्स यहाँ पे ये हेडक्वार्टर है इसका। सदस्य देश देखिए 1940 में इतने सारे सदस्य देश में Ireland, Italy, Luxembourg, Norway, Portugal, United Kingdom, United States ये सब शामिल हुए। सबसे बाद में जो अल्बेनिया और क्रोएशिया शामिल हुआ है। चलिए आगे बढ़ते हैं। परमानेंट कमीशन अब स्थापित करने के लिए बोला गया है इसराइल और फलस्तीन के लिए बोला गया है। Islamic Cooperation Organisation of Islamic Cooperation OIC ने United Nation Human Right Council को आमंत्रित किया और बोला है कि आप इसराइल और फलस्तीन में एक परमानेंट कमीशन का स्थापित करिए, जो कि उन वहाँ पे देखेंगे कि ह्यूमन राइट का वायलेशंस नहीं हो रहा है, या फिर जो भी वहाँ पे जो भी गाजा पट्टी पे जो भी कॉन्फ्लिक्ट्स हैं, जो भी प्रॉब्लम्स हैं, उनको देख रेख करने के लिए कमीशन के लिए स्थापित करने के लिए आ, बोला गया है। ये किसके द्वारा यूएनएचएस के के प्रेसिडेंट द्वारा ये किया जाएगा और इनका काम वही है जो ह्यूमन राइट्स का वायलेशन ना हो, वहाँ पे फिर से कोई कॉन्फ्लिक्ट ना हो, इन सब जगह देख रेख करेगा। तो ओसीआई जो है, ओसीआई क्या है, इस्लामिक कॉन्फ्रेंस, ये सबसे बड़ा है यूनाइटेड नेशंस के बाद सबसे बड़ा ऑर्गेनाइजेशन है जिसके 57 स्टेट्स इसके मेंबर्स हैं। जितने मुस्लिम कंट्रीज हैं इसके मेंबर हैं। तो सबसे बड़ा ये एस्टेब्लिश कब हुआ था? उन्नीस सौ उनहत्तर में एस्टेब्लिश किया गया था। कहाँ पे? Rabat, kingdom of Morocco. Headquarter कहाँ है? जेद्दा में, सऊदी अरेबिया में इसका हेडक्वार्टर है। ये चीज़ें इंपॉर्टेंट है। ये देखिए सारा जितने भी ये छोटे छोटे ये सारे इसके ही ऑर्गेनाइजेशन इस्लामिक कॉपरेशन के मेंबर्स है। United Nation Human Rights Council, इसके बारे में जानते हैं। 2006 में इसका इस्टेब्लिशमेंट हुआ था हुआ था। 47 मेंबर स्टेट्स हैं इसके और इसका काम है कि जो ह्यूमन राइट वायोलेशंस होता है उसकी उसको रोकथाम करना पूरे दुनिया में, उस पूरे दुनिया में ये काम करती है। तो अगला न्यूज़ है बहुत इंपॉर्टेंट। प्रधानमंत्री मोदी ने अनाउंस किया है कि जो बच्चे कोविड नाइन्टीन में अपने पेरेंट्स को खो दिए हैं उनके लिए एक दस लाख रुपए का एक एफडी की तरह किया जाए, जो कॉर्पस बनाया गया, एक पूल बनाया गया है, जस्ट लाइक ये एफडी है, ये उनके लिए किया जाएगा। और जब वो ट्वेंटी थ्री इयर्स के होंगे तो उनको ये मिल जाएगा। उससे पहले उनके आ, जो पढ़ाई लिखाई और उनके स्कूल्स इन सब की फ़ी भी उनको प्रोवाइड की जाएगी। ये एक कोर्स बनाया गया है, इसमें दस लाख रुपए का एफडी किया जाएगा और जब वो ट्वेंटी थर्ड के एज के होंगे तो उनको ये मिल जाएगा। उससे पहले भी उनके जो भी स्कूल्स हैं, इन सब चीज़ों हैं, इनमें उनको एडमिशन, उनकी पढ़ाई, उनके रख रखाव और उनको स्टाइपन दिया जाएगा। देखिए यहाँ पे दिया गया जो दस साल के हैं उनके नियरेस्ट केंद्रीय विद्यालय, प्राइवेट स्कूल्स या फिर नवोदय विद्यालय में उनका एडमिशन के लिए दिया जाएगा। बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए अब ये आज के इंपॉर्टेंट न्यूज़ डिटेल में जाना। हम लोग एमसीक्यूज़ की तरफ चलते हैं, जो आज के पेपर से बने हुए कुछ इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज़ हैं वो देखते हैं। पहला क्वेश्चन देखते हैं क्या है। कोविड पीड़ित परिवारों को राहत प्रदान करने वाला पहला केंद्र शासित प्रदेश कौन सा बन गया है? तो इसका आंसर है जम्मू एंड कश्मीर। जो कोविड प्रभावित है, जिनके मेंबर्स, जिनके फैमिली मेंबर्स अभी इस कोविड नाइन्टीन में जिनकी डेथ हो गई, उनको उनको फाइनेंशियल सपोर्ट या उनको असिस्टेंट दिया जाएगा। ये जम्मू कश्मीर ने शुरू किया है सक्षम नाम की एक योजना। इसके थ्रू इसमें एक हज़ार रुपये डायरेक्ट डीबीटी के थ्रू उनके अकाउंट्स में प्रोवाइड किया जाएगा। जो सर्वाइविंग स्पाउस है या जो ओल्ड एक जो एल्डेस्ट सर्वाइवर मेंबर्स है फैमिली के, उनको दिया जाएगा।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, आगे देखते हैं। राष्ट्रीय पर्यावरण इंजीनियरिंग अनुसंधान संस्थान नीरी, जिसने कोविड परीक्षण के लिए नई तकनीक विकसित की है, वो कहाँ पे स्थित है? एक नई तकनीक विकसित की गई है नीरी के द्वारा, ये कहाँ पे स्थित है? तो ये स्थित है नागपुर में। सही उत्तर इसका नागपुर है। ये एक सलाइन गार्गिल टेक्निक के द्वारा ये टेस्टिंग की जाएगी, ये रिसर्च किया गया है, नीरी के द्वारा ये डेवलप किया गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। ये मध्य प्रदेश महाराष्ट्र का मैप है, देखिए मध्य प्रदेश, गुजरात, इधर अरेबियन अरेबियन सी है, तेलंगाना, कर्नाटका इसके पड़ोसी देश हैं, छत्तीसगढ़, मुंबई। चलिए आगे बढ़ते हैं, इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। देखिए प्रतापगढ़ फोर्ट टर्मिनस है ये, हमारे टर्मिनस, ये सब इंपॉर्टेंट, गेटवे ऑफ इंडिया सब इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। गवर्नर यहाँ के भगत सिंह कोश्यारी हैं, चीफ मिनिस्टर उद्धव ठाकरे हैं, deputy chief minister Ajit Pawar. दो सौ अट्ठासी विधानसभा की सीटें, अठहत्तर काउंसिल हैं, विधान काउंसिल की सीटें हो गई हैं, राज्यसभा 19, लोकसभा 48। चलिए और आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। केंद्र ने जल जीवन मिशन के तहत मध्य प्रदेश को कितनी राशि का अनुदान आवंटित किया है? देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है ये जल जीवन मिशन जो है, इस बार हर एग्जाम्स में इससे क्वेश्चन बनेंगे, तो जितना भी राज्यों को आवंटित किया जा रहा है धनराशि वो जरूर ध्यान में रखना है, तो क्वेश्चंस बन सकते हैं। तो मध्य प्रदेश सरकार को कितना पाँच हज़ार एक सौ सत्रह करोड़ का ग्रांट दिया गया है केंद्र सरकार द्वारा। जल जीवन मिशन बहुत ही महत्वाकांक्षी मिशन है ये। इसके अंतर्गत क्या बोला गया है कि 2024 तक देश के प्रत्येक घर में टैप टैप वाटर मतलब नलके का पानी पहुंचना चाहिए, ये इसके लिए ये है। तो प्रत्येक सरकार को, प्रत्येक राज्य सरकार को इसमें मदद दी जा रही है और उनको बोला गया है कि आप 2024 तक ये इसका पूरा करें। ये कब शुरू किया गया था? 15 अगस्त 2019 को शुरू किया गया था। अभी हाल ही में पुदुचेरी ने 100% इसका कंप्लीट कर लिया है कि वहाँ पे जो 100% टैप वाटर हर घर में पहुँच रहा है। ये भी इम्पोर्टेंट है, इसके साथ साथ आपको याद रखना है। टोटल बजट जो इस मिशन का है 2021-22 के लिए वो कितना है? पचास हज़ार करोड़, ये भी याद रखना है। तो मध्य प्रदेश के गवर्नर आनंदीबाई पटेल, शिवराज सिंह चौहान वहाँ के मुख्यमंत्री हैं और कैपिटल भोपाल है। ये मैप है मध्य प्रदेश का, देखिए राजस्थान पड़ोसी देश है, उत्तर प्रदेश, छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र और गुजरात उसके पड़ोसी राज्य हैं। ये मिलता है भोपाल, कैपिटल सिटी है सतना, रेवा, ये कुछ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट उसके डिस्ट्रिक्ट्स हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं।
230 सीटें वहाँ विधानसभा की हैं, उनतीस सीटें लोकसभा, राज्यसभा की ग्यारह सीट सीट है। बारहसिंघा वहाँ पे स्टेट ममल है, bird Indian paradise fly catcher है, mahseer fish, flower white fly, white lily, fruit mango और बनियन ट्री वहाँ का है। स्टेट ट्री है, ऑफिशियल लैंग्वेज वहाँ पे हिंदी बोली जाती है। तो ये इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़ें थी कुछ। पॉपुलेशन देखिए फिफ्थ रैंक का पॉपुलेशन है पूरे इंडिया में। चलिए और तो कुछ इसमें इंपॉर्टेंट नहीं है, आगे बढ़ते हैं। बाल सेवा योजना किस राज्य द्वारा शुरू की गई है? जो बाल सेवा योजना है वो किस राज्य के द्वारा शुरू की गई है? तो ये उत्तर प्रदेश के द्वारा शुरू की गई बाल सेवा योजना। देखिए आज ही बहुत ये न्यूज़ में आया है, बहुत दुखद है कि वहाँ पे दो लोग नदी में जो लाश है वो फेंकते हुए वीडियो बहुत वायरल हुआ है। बहुत ही ये अच्छी चीज़ें नहीं हैं जो कि आ रही हैं। देखिए सरकार इस पर क्या करती है। तो इसमें क्या किया जाएगा, financial four thousand per month उन ऐसे बच्चों को दिया जाएगा जिन्होंने अपने पेरेंट्स को इस कोविड नाइन्टीन में खो दिए हैं, ठीक है। और साथ ही साथ उनको लैपटॉप, टैबलेट भी एजुकेशन के लिए उनको प्रोवाइड किया जाएगा। और एक करीबन एक लाख एक हज़ार ऐसे गर्ल चिल्ड्रंस को दिया जाएगा, मैरिज पर्पस से उनको किया जाएगा जिन्होंने अपने पेरेंट्स को इस कोविड नाइन्टीन में खो दिया है। गवर्नर पटेल, योगी आदित्यनाथ वहाँ पे चीफ मिनिस्टर हैं। लखनऊ वहाँ की राजधानी है। उत्तर प्रदेश का मैप, उसके पड़ोसी राज्य नेपाल, उत्तराखंड, देश नेपाल से उसका एक नेपाल है, बिहार यहाँ पे, झारखंड, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, राजस्थान और हरियाणा ये पड़ोसी प्रदेश है। यहाँ पे लखनऊ ये इसका कैपिटल। चलिए आगे बढ़ते हैं। लेजिस्लेटिव काउंसिल की 100 सीटें हैं, असेंबली की 403 सीटें हैं, राज्यसभा 31, लोकसभा की 80 सीटें हैं। कैपिटल लखनऊ, लार्जेस्ट सिटी जो है वो कानपुर है, ये भी आपको याद रख, ध्यान में रखना। ऑफिशियल लैंग्वेज हिंदी। बाकी कुछ इंपॉर्टेंट यहाँ पे नहीं है। बारहसिंघा यहाँ पे स्टेट ममल है, बर्ड सारस क्रेन है, फ्लावर पालस ट्री, अशोका ट्री यहाँ का स्टेट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं। अभी हाल ही में आरबीआई आरबीआई ने किसी एक बैंक पे 10 करोड़ रुपए का मौद्रिक जुर्माना लगाया है। वो कौन सा बैंक है? जो बैंकिंग विनियमन अधिनियम है उसके, उसको रोकने के लिए अभी लगाया गया। तो ये कौन सा बैंक है? तो एचडीएफसी बैंक पे ये जुर्माना लगाया गया है। उन्होंने बोला गया है कि उन्होंने बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट का सही ढंग से पालन नहीं किया है, इसलिए उस पर ये जुर्माना लगाया गया है। किस प्रोविजन के अंदर लगाया है? Forty seven A one C, forty seven four one के एक्ट के अंतर्गत।
अभी आरबीआई के बारे में जानते हैं तो शक्तिदास जी उन गवर्नर है 1935 में इसका फाउंडेशन हुआ, हेडक्वार्टर मुंबई में है। शशिधर जगदीशन एचडीएफसी बैंक के सीईओ है, इसका भी हेडक्वार्टर मुंबई में है। चलिए आगे बढ़ते हैं। किस राज्य राज्य की सरकार ने कोविड नाइन्टीन के कारण माता पिता को खोने वाले बच्चों के लिए मुख्यमंत्री शिशु आवास योजना, देखिए लगभग बहुत सारे राज्यों ने अभी इस तरह का योजना शुरू किया है, तो कंफ्यूज नहीं होइएगा, अलग अलग योजना का अलग अलग नाम है, वो जरूर ध्यान रखिएगा। तो शिशु शिशु सेवा योजना जो है वो कहाँ पे शुरुआत किया गया है, तो असम गवर्नमेंट के द्वारा ये शुरुआत किया गया है। इसमें इंपॉर्टेंट क्या है कि आपको मंथली स्कॉलरशिप साढ़े तीन हज़ार रुपये का मंथली स्कॉलरशिप दिया जाएगा ऐसे बच्चों को जिन्होंने अपने माता पिता इस कोविड नाइन्टीन में नहीं रहे हैं। साथ ही साथ फिफ्टी थाउजेंड का गर्ल चाइल्ड को दिया जाएगा उनके मैरिज जब होगा उसकी तरफ पे, और वन तोला गोल्ड भी साथ साथ दिया जाएगा। तो असम में गवर्नर जो हैं जगदीश मुखी, हिमंता बिस्वा शर्मा वहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं और कैपिटल दिसपुर है। ये देखिए मैप, यहाँ पे भूटान है, यहाँ पे चाइना है, यहाँ पे अरुणाचल प्रदेश है, म्यांमार, बांग्लादेश, ठीक है, यहाँ नागालैंड है, यहाँ मणिपुर है। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट बड़ी चीज़ें। Governor Jagdish Mukhi, chief minister Himanta Sarma Biswa जो लगे एक सौ छब्बीस सीटें विधानसभा सीटें राज्यसभा की सात और लोकसभा की चौदह सीटें हैं यहाँ पे। डांस, बिहू डांस यहाँ पे माना जाता है, बहुत इंपॉर्टेंट है Bihu dance. Mammals one horn rhinoceros, ये देखिए राइनासोरस यहाँ का स्टेट ममल है। असम टी यहाँ पे ड्रिंक, ब्रह्मपुत्रा नदी स्टेट रिवर है, ब्रह्मपुत्रा नदी। चलिए आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित से किसने बेलग्रेड ओपन का खिताब 2021 जीता? बेलग्रेड ओपन जीतने वाला खिलाड़ी का नाम आपको बताना है। तो नोवाक जोकोविच जो कि नंबर वन टेनिस प्लेयर है, उन्होंने बेलग्रेड ओपन जीता। किनको हराया है? स्लोवाकिया, स्लोवाकिया के एलेक्स मोल्कन को हराया है फाइनल में। चलिए एटीपी टूर्नामेंट है ये। राष्ट्रीय जांच एजेंसी एनआईए के महानिदेशक का अतिरिक्त प्रभार किसे दिया गया है? तो एनआईए है नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी, उसका अतिरिक्त प्रभार किसे दिया गया है ये आपको बताना है। तो आंसर है कुलदीप सिंह जी को दिया गया है ये। कब इसका फाउंडेशन हुआ? 2009 में फाउंडेशन हुआ। Founder Radha Vinod Raju, headquarter New Delhi में है। तो इसको अतिरिक्त प्रभार दिया गया है। तो ये सीआरपीएफ के डायरेक्टर जनरल भी हैं कुलदीप सिंह, इनको ही ये अतिरिक्त प्रभार दिया गया है। कब से? चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग एनसीपीसीआर जो खबरों में है का मुख्यालय कहाँ पे है? एनसीपीसीआर का मुख्यालय कहाँ पे है? तो ये नई दिल्ली में इसका मुख्यालय है, ये आपको बताना है।
चलिए, कब इसका स्थापना हुआ था? 2000 2007 में इसका स्थापना हुआ था। किसके अंतर्गत? चाइल्ड प्रोटेक्शन एक्ट 2005 के अंतर्गत है। एनसीपीसीआर के चेयरमैन कौन है? प्रियांक कानूनगो अभी इसके। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में किस मंत्रालय ने युवा लेखकों को सलाह देने के लिए युवा प्रधानमंत्री योजना शुरू की है? तो अभी हमने डिस्कस किया था किसके द्वारा किया गया है, तो मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के द्वारा ये युवा लेखकों को प्रोत्साहित करने के लिए ये योजना लागू किया। बहुत इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चंस आ सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में कौन सा राज्य 30 मई को अपना स्थापना दिवस मनाता है? तो 30 मई को स्थापना दिवस कौन सा राज्य मनाता है? तो गोवा। ये उन्नीस सौ सत्तासी में इसका राज्य बना था, स्थापना हुई थी। तो 30 मई को ये स्थापना बताया, गोवा का स्थापना दिवस मनाया जाता है। गवर्नर कौन है? भगत सिंह कोश्यारी। प्रमोद सावंत यहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं। पणजी यहाँ पे है, ट्वेंटी फिफ्थ स्टेट था, ये बना था उन्नीस सौ सत्तासी में, ठीक है, इसलिए 30 मई को। चलिए नेक्स्ट, ये गोवा देखिए है, दो ही यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट है, north Goa, south Goa, Arabian sea के है, महाराष्ट्र कर्नाटका पड़ोसी राज्य है इसकी। छोटा सा राज्य है, कुछ नहीं है, बट यहाँ का सबसे इम्पोर्टेंट जो चीज़ है वो यहाँ का पर कैपिटा इनकम करीबन पाँच लाख रुपए पर कैपिटा इनकम यहाँ पे है, तो सबसे ज़्यादा है। और क्योंकि छोटा सा जगह है बहुत, और टूरिज्म पे पूरा डिपेंडेंट है। देखिए राज्यसभा की एक ही सीट है, लोकसभा की दो सीट है यहाँ पे, और विधानसभा की चालीस सीट है। नेक्स्ट, पीजीसीआईएल कोविड नाइन्टीन के खिलाफ भारत की लड़ाई में समर्थन और योगदान देने की दिशा में सक्रिय रूप से काम कर रहा है। उसका मुख्यालय कहाँ है? तो उसका मुख्यालय है गुड़गांव में। Power grid corporation of India limited इसका फुल फॉर्म है, ठीक है। महारत्ना पब्लिक सेक्टर कंपनी है, अंडरटेकिंग मिनिस्ट्री ऑफ पावर के अंतर्गत। ये cold chain equipment around two crore Punjab, Sikkim, इन सबको दिया गया है सोशल कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी के थ्रू, इसलिए अभी ये चर्चा में उन्नीस सौ नवासी में इसका फाउंडेशन हुआ था, गुड़गांव इसका हेडक्वार्टर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एम आनंद कृष्ण जिनका तिरानवे वर्ष के निधन हो गया, किस विश्वविद्यालय के पूर्व पूर्व कुलपति थे? तो बहुत फेमस लोग थे ना, तो अन्ना यूनिवर्सिटी के पूर्व कुलपति थे। ये इनका भी कोविड नाइन्टीन के कॉम्प्लिकेशंस की वजह से इनका निधन हो गया है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे आज के। उम्मीद करते हैं कि आपको ये सेशन अच्छा लगा होगा और आपको बहुत फ़ायदा पहुंचाएगा। रेगुलरली हमारे साथ बने रहिए, हम इस तरह के सेशन लेके आते रहेंगे। आपको आज के सेशन में नेक्स्ट जो वीडियो आएगा वो आएगा पूरे मंथ का, पूरे मई मंथ का current affairs हम लेके आएंगे वन लाइनर। तो उस सेशन, उस वीडियो को जरूर देखिए, साथ साथ शेयर कीजिए, साथ साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। तो मिलते हैं फिर अगले सेशन में, तब तक सुरक्षित रहिए, घर पे रहिए, मास्क जरूर पहनिए और सोशल डिस्टेंसिंग पालन कीजिए और पॉजिटिव रहिए। बहुत जल्द ये सब चीज़ खत्म होगी, कोविड नाइन्टीन का प्रॉब्लम खत्म होगा, एग्जाम्स होंगे और आप लोग जरूर अपनी ज़िंदगी में सफल होंगे। Thank you, thank you.